नमस्कार दोस्तो एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हेल्थ विथ होमेपेथी में डॉक्टर इसके पटेल करेली दोस्तो आज के वीडियो में हम किसी वीमारी के बारे में चर्चन ही करेंगे आज का वीडियो केवल हमारी प्रकृति के लिए है रखbaum हो जाता है दोस्तो प्रकृति ही हमें जीवित रखे हुए हुए है और प्रकृति ही हमें ऐुक्सिजन देती हैं जिसके वबएस साथ ले पाते हैं लेकिन आज के आदुनिक्ता के दोड में हम देखते हैं कि पेड़ों की अंदधुन कटाई और जगे-जगे कालोनी बनना, डेवलम्मेंट होना, कंस्ट्रक्शन होना इन सब की वज़े से पेड़ पोदे कटते जा रहे हैं और प्रकृति को काफी हानी पहुँच रही है जब भी हम देखते हैं कि प्रकृति को उपर अत्याचार होता है तो एक वार वो जरूर करवट लेती और हमें इस चीज का एहसास दिलाती है कि हम इसके साथ गलत कर रहे हैं जैसा कि अभी हाली में ताजा समय में कोरोना के समय हमने देखा है कि कोविट काल में हमने अपनों को खोया है और केवल आक्सिजन की कमी की वज़े से आज हम हॉस्पिटल में जाके हजारों रुपे खर्च करके आक्सिजन लेते हैं जब हम कोविट के समय जीवित रहे पाए लेकिन प्रकृति हमें मुफ्ट में भरपूर मात्रा में ऑक्सिजन देती है इसलिए मैं आपसे यही बिंती करूँगा कि अपने जीवन में एक पेड जरूर लगाएं और उसके ताउम्र ध्यान रखें ताकि आपके आसपास हरियाली का माहल बने कि सभी लोग अपने जीवन में कोई भी अच्छा पड़ाव आता है कोई भी उत्सव आता है उसमें जरूर एक पेड या पोधा लगाएं जो आपके लिए ऑक्सिजन देगा साथ में आपके आसपास में हरियाली बना के रखेगा खुसाली बना के रखेगा अगर वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को सेयर करें लाइक